नमस्कार, आप सबका मेरा यूट्यूब चैनल palmistry healer में स्वागत है। आज टीचिंग पामिस्ट्री के अंदर ये जानने की कोशिश करेंगे कि कोई व्यक्ति अपने पार्टनर को cheat करता है, पार्टनर को cheat करता है। cheat करना कैसे? शादी से पहले सब चलता है, ठीक है, यानी लोग ये समझते हैं कि शादी से पहले सब कुछ चलता है, लेकिन मैं इसे cheat वर्ड को थोड़ा सा एक्सपेंड करके आपको बताना चाहता हूँ। किसी की शादी हो गई, ये cheat वर्ड कहाँ पर आता है? शादी हो गई, एक मेल है तो वो अपनी वाइफ से छुप कर, अब एक ये cheat वर्ड है, कैसे चलता है मैं बताता हूँ। एक गर्लफ्रेंड है किसी की, एक गर्लफ्रेंड के साथ दूसरी गर्लफ्रेंड को रखकर छुपा के काम करना, ये भी तो cheat है। कैसे चलता है ये? चलेगा थोड़ा? इट मीन्स आपको समझ आना चाहिए कि वो रेखाएं कौन सी होती हैं और ये कहाँ तक ले जाती हैं, इसके एक्सट्रीम लेवल तक पहुंचा दूंगा। यानी इससे गलत काम आदमी जो करता है वो रेखाएं भी बता दूंगा इस वीडियो में। समझ में आई? तो सबसे पहले चीज़ों को समझते हैं कि क्या कहना चाहता हूँ। कोई आदमी है या औरत है, मेल या फीमेल, दोनों के लिए ये ये चीज़ एप्लीकेबल होगी, ये चीज़ याद रख लीजिएगा, ठीक। सबसे पहले हृदय रेखा को मैं क्या करूँगा, उस कंडीशन में इस हृदय रेखा को जैसे ये यहाँ से शुरू हुई, यहाँ से शुरू करके इसको बैक साइड के पीछे तक ले जाऊंगा। अब ये पीछे जा तो सकती नहीं, इसलिए मैंने आगे तक दिखा दी कि ये ये पीछे तक मुड़ी है, ठीक है। ये चीज़ समझ आ गई। अब ये क्यों जाती है हृदय रेखा? जब भी पीछे मुड़ती है ना, तो याद रख लेना वो व्यक्ति थोड़ा सा कठोर हृदय का और थोड़ा सा मतलब कहते हैं ना जो व्यक्ति किसी को धोखा दे दे, ठीक है ना, इस तरीके के चीज़ें होती हैं। एक तो शनि पर्वत से निकली, एक पीछे तक चली गई। अब इस पर मैं थोड़ा सा मक्खन डाल देता हूँ कि क्या करा, यहाँ पर मैंने फ्लर्ट की लाइनें डाल दी, ये मैंने फ्लर्ट लाइन डाल दी। अब फ्लर्ट लाइन जब डलती है तो क्या होता है कि व्यक्ति क्या करता है, फ्लर्ट का मतलब तो समझते हो ना, बस वो चीज़ें इसमें ऐड हो गई। अब ये चीज़ें भी कंडीशन मैंने साथ में कर दी। अब इस कंडीशन में मैं थोड़ा सा अंगूठे को ले लूं, ठीक है। अंगूठे को हमेशा याद रखना इस समय पर, अगर किसी के अंगूठे पर एक स्टार बन जाए इस कंडीशन में, यानी ये सारी रेखाएं हैं और अंगूठे के के जो फर्स्ट पोर होता है वहां या जड़ पर, जड़ पर या फर्स्ट पोर पर, ये जड़ होती है, इस पर स्टार बन जाए, ये स्टार बन गया, यहाँ डिस्टर्बेंस के साथ एक स्टार बना दिया, ठीक है। अब ये सारी कंपैटिबिलिटी क्या हो रही है, ये आदमी के नेचर को थोड़ा सा गलत रास्ते पर पहुंचाने के लिए मैं बातें कर रहा हूं, गलत आदतों को रिप्रेजेंट करने के लिए मैं बता रहा हूं कैसे कैसे डिस्टर्बेंस आती हैं। अब यहाँ पर छोटे छोटे गुरु पर्वत पर यव के निशान आप इस लेवल पर देखने शुरू कर दो। यहाँ पर, यहाँ पर ये ये छोटे छोटे यव, यानी उसका शुरुआती टाइम पीरियड थोड़ा सा डिस्टर्ब कर दो, समझते हो, ठीक है, ये चीज़ें। अब शुक्र पर्वत है, शुक्र पर्वत पर दो दो चिन्ह मैं बना देता हूं, एक मैं क्रॉस का और एक या मैं क्रॉस या मैं स्टार, ये दो चीजें मैंने बना दी, क्रॉस या स्टार, ये चीज मैंने बना दी है। यानी एक जगह मैं स्टार दिखा देता हूं, एक जगह मैं क्रॉस दिखा देता हूं, समझ लेना, या तो ये या ये। अब ये सब चीजें क्या बन रही, ये सब गलत हैं, ये गलत चिन्ह मिलकर क्या करते हैं आदमी की लाइफ में। शुक्र क्या करता है, शुक्र की की क्या तासीर है, जैसे तासीर वर्ड बोलता हूं ना, जैसे दही की तासीर क्या है, ऐसे शुक्र का है, उसकी क्या एक अवगुण है, क्या है? Opposite sex, opposite sex, opposite sex. शुक्र क्या करता है, सोशल, सोशल जोड़ने की कोशिश। अब ये क्या कर रहा है, उससे उल्टा चढ़ेगा। सोशल, अब सोशल किस चीज में हो रहा है, शुक्र ज्यादा डेवलप होकर उस पर स्टार बन गया। अब इसी के साथ यहां पर एक छोटी सी जाली हो गई, फीमेल के हाथ में आएगी तो उसे बच्चा पैदा करने में मुश्किल आएगी, मेल के आएगी तो उसके हाथ में सेक्स की पावर को बढ़ा देगा वो, और जिसके कारण वो उसको वेस्ट करेगा, वेस्ट करेगा तो उसकी फिर वो वाली प्रॉब्लम्स शुरू हो जाएंगी, सेक्स रिलेटेड प्रॉब्लम शुरू हो जाएंगी। यानी ये आदतों को रिप्रेजेंट कर रही। अभी तो मैं वाया लासविया लाइन को तो मैं को छोड़ दो आप, मैं आपको वो चीजें बताना चाह रहा हूं कि ये छोटे-छोटे चिन्ह आदमी को कैसे एक लेवल से उठाकर कहां तक पहुंचा सकते हैं, कहां तक प्रोस्टिट्यूट तक बना सकते हैं, किसी को प्ले बॉय बना सकते हैं, वहां तक ले जा सकते हैं। ये रेखाएं ऐसी खतरनाक होती हैं। तो अभी तो शुरुआती टाइम पीरियड मैंने कहा कि फर्स्ट, फर्स्ट ट्रैक पर चलते हैं हम, कि हमने यहां देखा तो इट मीन्स ये अब ब्लफ मास्टर्स होते हैं ना, थोड़ा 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 लाइफ में झूठ बोलना सीख जाएंगे। शुक्र वाले टूटा हुआ होगा, झूठ बोलना सीख जाएंगे।
तो ये सब क्या कर रहे हैं, गलत आदतों को रिप्रेजेंट करने की रेखाओं बनाकर मैं किसी व्यक्ति के लाइफ को स्पॉइल करके किसी गलत रास्ते पर पहुंचाने की रेखाएं बना रहा हूं। अब कोई फीमेल है, अब किसी के फीमेल के हाथ में ये रेखा आती है और उसका मोटिव क्या है कि ये गलत से गलत रास्ते पे नहीं जाना, पर लेकिन हाँ एक अमीर लड़के को के साथ उसकी शादी का उसका मकसद है, अमीर लड़के। तो उस अमीर लड़के के कारण वो कितने लड़कों को को छोड़ेगी और फिर अमीर के पास जाएगी। तो उसके लिए कंपैटिबिलिटी क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं। तो उस वक्त कहीं भी आपको तीन चार चीजें इकट्ठी दिखनी शुरू कर देना, तो आप उस लेवल पर सोचना शुरू कर दीजिएगा, उस लेवल पर, यानी अंगूठे के जड़ पर आपको क्रॉस दिख जाए, तारा दिख जाए शुक्र पर्वत पर, ठीक है, तब कर लीजिएगा। हृदय रेखा दूसरी तरफ पहुंच जाए तब देख लीजिएगा, ठीक है। ये चीज समझ आ गई जी, आ गई। अब थोड़ा सा और देख लेते हैं कि इसमें मस्तिष्क रेखा क्या करती है, वो भी समझेंगे, ठीक है, और दूसरे और क्या योग बनते हैं। अब थोड़ा सा मैं और आगे आपको बता देता हूं कि विवाह रेखा वो भी थोड़ी सी डिस्टर्ब्ड किसकी आपको देख लो। मैं उस लेवल पे बता रहा हूं कि जब व्यक्ति धीरे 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 लिप्त होना शुरू हो जाता है, लिप्त, ठीक है। अब विवाह रेखा भी आपने डिस्टर्ब देख ली, छोटा सा यहाँ पे काला काली हो गई या द्वीप बन गया और कुछ क्रॉस हो गए शुक्र पर्वत पर समथिंग, ठीक है, ये चीज़ें आपने देख ली। अब इस पर थोड़ा सा और देख लेता हूं कि और क्या होगा, ठीक है। अब शुक्र पर्वत की जो फॉर्मेशंस हैं उसे समझ लेते हैं। अगर कोई भी एक अंगूठे से रेखा ऐसे निकले और वो घूम जाए, मान के चलो यहां से कोई रेखा निकल कर आपको ऐसे दिखाई दे, किसी किसी भी व्यक्ति के हाथ में, मेल में फीमेल में आपको ऐसे घूमती हुई दिखाई दे दे यहां पर, तो ये आप इस रेखा को नहीं समझ पाओगे। ये रेखा कहती है कि उस व्यक्ति, वो व्यक्ति अपनी छोटी अवस्था, छोटी अवस्था कौन सी होती है, सोलह साल, समझ रहे हो, सोलह साल मतलब अठारह साल का व्यक्ति हम मानते हैं कि वो बालिग है, तो अठारह से पहले पहले, अठारह से पहले पहले उसको उसकी लाइफ में ये रेखा उसको गलत रास्ते पर पहुंचा देगी।
अगर किसी फीमेल के हाथ में है तो वो वो प्रेग्नेंट हो जाएगी, ठीक है। यानी अब वो तो आपने ये मत समझ लेना कि मैंने प्रेग्नेंट वर्ड बोला है तो वो किस लेवल पर जा रही है। अगर हो सकता है किसी की शादी हो चुकी है और ये रेखा बनी हुई है तो वो इंडिकेट कर रही है कि उसकी छोटी बाल बाल विवाह हो रहा है, लेकिन 16 साल तक उसका बच्चा हो जाएगा। लेकिन 90% देखा गया है कि ये शादी की रेखाएं से मैच नहीं करती हैं, ये ये शो करती हैं कि बिना शादी के ही बच्चा हो जाए, ठीक है, यानी गलत आदतों को रिप्रेजेंट कर रही है। ये चीज़ समझ आ गई। ये रेखा का बताना जरूरी था इसके अंदर, ठीक है। अच्छा, अब थोड़ा और बता देते हैं। अब जीवन रेखा के पास शुक्र को मैं हमेशा ले रहा हूं, शुक्र को जीवन रेखा के आसपास इसके दो मतलब निकलते हैं। इसके आसपास आपको स्टार दिखने शुरू कर दें, यहां पर स्टार दिखे और एक रेखा आपको ऐसे दिखे मुड़ती हुई, ये देखो, इसके दो मतलब हैं। बहुत बारी क्या होता है, ये दिखाते हैं कि आदमी बहुत मुसीबतों में है, बहुत मुसीबतों में। अब यहां पर इस फॉर्मेशन को मैंने मिलाया है तो इसका मतलब पहले समझा देता हूं कि इन ये अगर फीमेल है, अगर ये तो मेल का हाथ है, मान के चलो ये फीमेल का हाथ है, ठीक है। अब ये फीमेल है तो इनके लाइफ में इनका जो हस्बैंड होंगे वो बीमार पड़ेंगे, ठीक है, वो बीमार पड़ेंगे, वो शराब या चरस या समथिंग कुछ ऐसी नशीली दवाइयाँ होंगी वो उसको लेंगे, और जिसके कारण उनकी इस आदतों के कारण जो घर पर इनके बच्चे हैं वो भी ये आदत सीख जाएंगे। अब देखो, ये मैंने आपको फार्मूला बताया। अब ये वाला फार्मूला अगर कोई एक सही फीमेल के हाथ में है तो आप नहीं कह सकते ना कि वो गलत आदतों में लिप्त है, नहीं कह सकते ना, नहीं कह सकते। अगर सपोज कि कोई आपको गलत चीजें दिखें, बहुत सारे चिन्ह ऐसे दिखे और उसके साथ ये चीजें दिख गई, तो क्या होता है कि मान के चलो कि एक व्यक्ति एक बिजनेस कर रहा है, सपोज कोई एक प्रोस्टिट्यूट है, वो बिजनेस कर रही है, उसका उसके बच्चे भी वही करते हुए मिलेंगे, वो आदतें देखते हुए आगे जाएंगे। लेकिन इस वाली रेखा को मैं फिर कहता हूं, इसको 70% आप ये मानना कि ये नशे से रिलेटेड चीज़ों पर और बीमारी से रिलेटेड चीज़ों पर इंडिकेट करती है। 70% इस चीज़ को मानना। मैंने एक दो एनालिसिस भी करे हैं और उसके अंदर मैंने ये चीज़ पकड़ी भी थी कि आपके हस्बैंड जो हैं वो शराब पीते थे और देन आपके बच्चों को भी वो आदतें पड़ चुकी हैं, तो उन्होंने एडमिट भी करा था। लेकिन यहाँ पर इसलिए बताया क्योंकि मैं स्टार बता चुका हूँ, अंगूठे पर बता चुका हूँ और इन रेखाओं को बता चुका हूँ, तो वो कंपैटिबिलिटी अब जरा शिफ्टेड हो चुकी है।
वो कंपैटिबिलिटी शिफ्टेड हो चुकी। इसमें mind line क्या करती है वो समझो। किसी की mind line ही आपको नीचे झुकती हुई दिखे और ये झुकती हुई जो है यहाँ पर आपको डिस्टरबेंस के साथ दिखे, तो वो क्या होगा, थोड़ा सा आदमी ज़्यादा सोचेगा, डिस्टर्ब्ड होगी, यहाँ पर कुछ यव के निशान आ जाए तो वो क्या होगा, वो उस परिस्थिति से बाहर नहीं निकल पाएगा। आ रही है समझ? तो अब यहाँ पर अब थोड़ा सा चीज़ों को चेंज करके समझाने की कोशिश करता हूँ। अब समझो, मैंने तो सारी चीज़ों को एक एक पैकेज बनाकर बता रहा हूं कि कैसे गलत आदमी पहुंच जाता है, गलत रास्तों पर पहुंच जाता है। अब मुद्दा ये आता है कि यहाँ पर ये शादी की रेखा है। मैं इस फ्लर्ट लाइन को उठाकर मैं यहाँ टच कर देता हूं, इस फ्लर्ट लाइन को टच कर देता हूं। ये फ्लर्ट लाइन थी, ये फ्लर्ट लाइन सही बनी नहीं, ये मैंने ये करा, यहाँ से मैंने निकाली एक रेखा और मैंने इस रेखा पर टच कर दिया, एक रेखा और हुई, इसे भी टच कर दिया। कुछ इस तरीके की फॉर्मेशंस को मैंने बनानी शुरू कर दी। अब हो क्या रहा है यहाँ पर, आप इस रे वाली फॉर्मेशंस को समझ नहीं पा रहे और नीचे आपने देखा कि यहाँ पर ये चीज़ें बनी है। अब ये बनी है तो उसके पास कार भी होगी, गाड़ी भी होगी, सब कुछ होगी, लेकिन उसका रास्ता जो होगा वो गलत होगा। उसका रास्ता जो होगा वो गलत होगा, क्योंकि वो अब अपनी इस भावना को कंट्रोल नहीं कर पाएगा, ना कर पाएगी, वो गलत रास्तों पे पहुंचना। फिर उसका सूर्य पर्वत जो होगा वो डिस्टर्ब्ड हो जाएगा और वहां पर एक चुटिया सी ऐसे बन जाएगी, ऐसे करके चुटिया सी बन जाएगी, ऐसे करके कुछ फॉर्मेशन दूर से ही घूम कर दिख जाएगी। ये कोई फिश नहीं होती है, याद रख लीजिएगा। उनके जीवन में याद रखना, एक लड़की होगी तो उसकी लाइफ में लड़की जरूर आएगी एंटर करने के लिए, लड़का होगा तो लड़का आएगा। अरे ये समझ, तो वो फॉर्मेशंस भी साथ में ला रहा हूं कि उनकी दोस्ती भी ऐसे ऐसे लोगों के साथ होनी शुरू हो जाती है, फिर उनके लिंक निकलते हैं, फिर वो गलत रास्ते पे जाते हैं, सब कुछ होना शुरू हो जाता है। मैं थोड़ा सा ये अलग इसलिए बना रहा हूं कि क्यों, क्योंकि कुछ फॉर्मेशंस ऐसी होती हैं। मैंने एक एनालिसिस किया था, उस एनालिसिस में मैंने एक चीज़ को पकड़ा था। अब वो फीमेल थी, वो अपने आप को मान नहीं रही थी कि शुरुआत मैंने उनसे कहा मैडम मैं बता दूं आपको, हाँ हाँ सर बता दीजिए बता दीजिए। मैंने कहा बता दूं मैं आपको, मैं थोड़ा सा हेजिटेशन फील, मैं मैं बता दूं, हाँ हाँ बताइए बताइए। मैंने कहा मैडम आपकी लाइफ में कुछ लोग एंटर हुए थे जिसके कारण आप बदनाम हुई थी, मैं ऐसे बात कर रहा था। हाँ हाँ वो तो एक लड़का था ऐसे करके एंड सो एंड सो, और फिर वो वो तो मैंने ही उसे ना टेस्ट करने के लिए कहा था, वो थोड़ा गे टाइप था एंड समथिंग। मतलब क्या हुआ वो खुल के नहीं मुझे बता पा रही है, पर लेकिन मैं उन्हें कहना चाह रहा हूँ कि आप भी इसमें इन्वॉल्व हो, पर लेकिन फीमेल से इस तरीके से बात नहीं कर सकते ना, ठीक है। मुद्दा समझ आ रहा है? इसको भी ऐसे चेक करते हैं। तो आपने इसमें क्या-क्या चीज़ें देखनी है, इसमें आपने मैंने बताया फ्लर्ट लाइन देखनी है, इसमें mind line को देखना है, शुक्र पर्वत को देखना है, और एक रेखा को ऐसे पकड़ते हुए देखना है। अब देखो ये वाली, ये वाली रेखा मैंने क्यों डाली, क्यों इंटेंशनली डाली मैंने कि भैया कभी-कभी ये चीज़ें हो जाती हैं, ठीक है ना। ये घूम कर आएगी, ये कोई, ये यहाँ से नहीं आएगी, ये यहाँ से नहीं आएगी, याद रखना, यहाँ से आएगी, ऐसे घूम के आएगी, वो तो बन जाएगी आपकी हिंसा रेखा, मोटी हो जाएगी, ठीक है। आ रही है समझ? जी आ रही है। अब मैं आपको यहाँ पर ये सूर्य रेखा को हृदय रेखा के साथ नीचे लेके आ गया, और मैंने क्या करा, यहाँ पर कुछ फॉर्मेशंस ऐसे निकालने के, फिर उनका संबंध शुक्र से और बुध से बनाना शुरू कर दिया। तो आप समझ गए कि अफेयर्स तो चल ही रहे, तो उनको लोग आदमी मिलेंगे, एक फीमेल को मेल, मेल को फीमेल मिलेगा। तो आगे समझ कि कैसे पकड़ते हैं इन चीज़ों को, कि वो कैसे उल्लू बनाता है व्यक्ति। तो हृदय रेखा शनि पर्वत से, ठीक है, शनि पर्वत से पीछे की तरफ फ्लर्ट लाइन, फ्लर्ट लाइन से ये रेखा और ज़्यादा आदमी बिगड़ा हुआ मिलेगा, ठीक है, वो मिलेगा। और उसके बाद फिर तो मैंने बताया कि ये एक, एक क्रॉस या स्टार फिर उसके अंगूठे पे, तो वो फिर सब गलत रेखाएं, गलत इंडिकेशंस बन जाता है। और देखना हो, मान के चलो किसी फीमेल का देखना हो, तो यहाँ पर एक और एक सर्कल पर एक छोटा सा एक रेखा बना दिया, तो इससे क्या होगा, वो पति को तो छोड़ेगी छोड़ेगी, यानी वो सेटिस्फेक्शन नहीं ले पाएगी, तो उसका तलाक होना ही होना है, दूसरे से शादी करनी है, वो रेखाएं बन, बन जाती हैं, ठीक है। आगे समझ। तो मैंने केवल मेल और फीमेल दोनों को लेकर चल रहा हूं कि कैसे बिगड़ती हैं, आदमी बिगड़ा हुआ होता है। इस वाले वीडियो का जो मैं नाम बोलूंगा वो बोलूंगा बिगड़ा हुआ, आदतों से बिगड़ा हुआ व्यक्ति, ठीक है, वो कौन सा होता है, वो ऐसे होता है, ठीक है। ये जितनी रेखाएं आपको जो बताई, ये सब उनके बिगड़, ये देखो आदमी टॉन्ट मारने में पीछे नहीं हटता, ठीक है, और आदमी अपने आप को, को बहुत ज़्यादा सोचता बहुत है, यहाँ डिस्टर्बेंस होती है। तो इट मीन्स मैंने वो सब बनाया जिसके कारण वो व्यक्ति बिगड़ गया, गलत आदतों में चला गया, ठीक है। किसी का राहु और बिगाड़ दो तो बस सत्यानाश कर दो, ठीक है। आ गई समझ? अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।